हेलो दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे 2019 व्याख्याता गणित के हल, जिसमें से मैंने पिछले वीडियो में एक से लेकर के 60 तक के क्वेश्चन को करवा चुका हूँ। आज हम लोग देखेंगे इसमें का भाग चार, भाग एक से भाग तीन तक का क्वेश्चन हो चुका है। आज हम लोग भाग चार के हल देखेंगे। भाग चार में क्या आते हैं, तो अगर हम लोग देखें भाग चार में, तो भाग चार के अंतर्गत आता है सांख्यिकी, प्रायिकता और रैखिक प्रोग्रामर। रैखिक प्रोग्रामर को शॉर्टकट में LPP बोलते हैं, लीनियर प्रोग्रामिंग, ठीक है। तो ये सांख्यिकी, प्रायिकता और रैखिक प्रोग्रामिंग, इससे 20 मार्क्स के क्वेश्चन आए थे, तो इसके हल को हम लोग देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं ट्वेंटी, अ, सिक्सटी वन नंबर का क्वेश्चन। तो 61 नंबर क्वेश्चन क्या है, यदि आद्य समस्या का कोई सुसंगत हल नहीं हो, यदि कोई आद्य समस्या है जिसका सुसंगत हल नहीं हो तो वो द्वैती समस्या होगा। तो उस द्वैती समस्या को हम लोग क्या बोलेंगे, क्या उसको अपरिबद्ध हल बोलेंगे? तो अपरिबद्ध मतलब होता है अनबाउंडेड, ठीक है। या बी ऑप्शन कहता है या अपरिबद्ध या सुसंगत हल नहीं, सी ऑप्शन है सुसंगत हल नहीं, और डी ऑप्शन क्या है सुसंगत हल किंतु इष्टतम नहीं। तो इसमें से बोला गया है, देखिए सुसंगत हल नहीं है, तो फिलहाल सुसंगत हल नहीं है, इसका मतलब सुसंगत हल होगा, ये तो गलत है। तो ऑप्शन डी जो होगा वो हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। अब देखिए सुसंगत हल नहीं है मतलब सुसंगत हल नहीं हो भी सकता है, है ना। तो इसमें से अगर हम लोग देखें तो वो क्या होगा, तो अगर हम लोग देखें तो वो बाउंडेड होगा कि नहीं होगा। तो देखिए अगर हम लोग बात करें सुसंगत हल, तो अगर हमारे पास कोई जो LPP हो और वो अगर बाउंडेड हो, कहने का मतलब ये मान लीजिए एक ग्राफ बनाया मैं और इसका मान लीजिए ये एक लीनियर प्रोग्रामिंग, अ, सॉल्व किया मैं, और ये सॉल्यूशन कुछ इस तरह से आया, ठीक है, अ, कुछ इस तरह से इसमें से रेखा बने और इस तरह से ये वाला भाग इसका सॉल्यूशन बने, ठीक है। तो इस एरिया को हम लोग बोलते हैं बाउंडेड। ये अगर ये वाला भी एरिया हो तो इसको भी हम लोग क्या बोलेंगे, बाउंडेड। तो अक्सर क्या होता है, बाउंडेड जो होता है वो सुसंगत हल के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। तो अक्सर जो क्वेश्चन होता है वो अनबाउंडेड जो होता है वो सुसंगत हल नहीं होता है, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या होगा, वो अनबाउंडेड हो सकता है, जरूरी नहीं है कि अनबाउंडेड होगा। तो उसमें हम लोग ये कह सकते हैं कि या तो वो अनबाउंडेड होगा या तो वो सुसंगत हल नहीं होगा। कहने का मतलब हमारा बी ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। मतलब अगर कोई भी LPP जो होता है, अगर कोई समस्या जो होता है वो सुसंगत हल है, है ना, तो उस कंडीशन में वो बाउंडेड होता है, ठीक है। उस कंडीशन में वो क्या होता है, बाउंडेड। बाउंडेड जो होता है वो अक्सर सुसंगत हल ही होता है। तो हम लोग यह कह सकते हैं कि यहाँ पर बोल दिया है प्रश्न में कि सुसंगत हल नहीं है, तो या तो वो अनबाउंडेड होगा या तो वो सुसंगत हल नहीं होगा। मतलब हमारा ऑप्शन बी जो होगा वो सही होगा। ऑप्शन ए केवल बोला है अनबाउंडेड, ठीक है। ऑप्शन सी क्या बोला है, सुसंगत हल नहीं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो सुसंगत हल नहीं है तो सुसंगत हल नहीं ही होगा पूरी तरह से, वो अपरिबद्ध या अनबाउंडेड भी हो सकता है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 62। तो 62 क्या है, देखिए 62 नंबर देखेंगे तो 62 एक प्रायिकता का प्रश्न है। ये प्रश्न क्या दिया है, पी ए का मान दिया है एक बटा तीन, पी बी का मान दिया है एक बटा चार, पी ए बाई बी दिया है और पी बी बाई ए का मान हमको ज्ञात करना है। तो इसमें से हमारे पास सीधा फॉर्मूला होता है, पी ए बाई बी का फॉर्मूला क्या होता है, तो पी ए बाई बी का फॉर्मूला होता है P A intersection B by क्या होता है, पी बी, ठीक है। अगर बी नीचे है तो बी वाला भाग क्या होता है, नीचे आता है। उसी प्रकार से P A by B by A का क्या होगा, तो पी बी बाई ए का भी फॉर्मूला होता है P A intersection B by क्या हो जाएगा, पी ए हो जाता है, ठीक है, पी ए हो जाता है। अब हम लोग इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो इसमें मैं क्या कर लेता हूं, इसमें से हम लोगों के पास क्या मान दिया है, देखिए पी ए बाई बी का मान दिया है और पी ए का मान पी बी का मान दिया है। तो हम लोग आ, ये पहला वाला जो फॉर्मूला है, पहला वाला फॉर्मूला में हम लोग रख लेते हैं क्योंकि सभी मान दिया हुआ है। तो पहला अगर फॉर्मूला में हम लोग वैल्यू पुट कर दें तो P A B P A by B का मान कितना है, वन बाई सिक्स, ठीक है। और इसको मैं मान लेता हूं, इतना क्यों लिखूंगा, एक्स लिख लेता हूं, तो ये हो गया एक्स और पी बी का मान कितना दिया है, वन बाई फोर दिया है। अब इसको ट्रांसफर कर लीजिए, तो यहाँ पर हमारे पास क्या हो जाएगा, ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो x इक्वल टू क्या हो जाएगा, one by six into one by क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो x का वैल्यू तो ये आ गया, x का वैल्यू क्या आ गया, वन बाई ट्वेंटी फोर आ गया। अब हमको निकालना क्या है, पी बी बाई ए निकालना है, तो पी बी बाई ए का फॉर्मूला में पुट कर दीजिए। तो ये इंटरसेक्शन का वैल्यू क्या आया, वन बाई ट्वेंटी फोर, और इस पी ए का वैल्यू कितना दिया है, वन बाई थ्री दिया है, ठीक है, और वन बाई थ्री दिया है तो इसको सॉल्व कर लीजिए, तो ये हमारे पास हो जाएगा one by twenty four into three by क्या हो जाएगा वन, सॉल्व करेंगे तो वन बाई क्या हो जाएगा एट, मतलब हमारा सी ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 63। 63 क्वेश्चन क्या दिया है, तो 63 अगर क्वेश्चन को देखेंगे तो ये भी एक प्रायिकता का क्वेश्चन है। दो उचित पासे को फेंका जाता है, माना प्रथम पासे पर सम संख्या आने की घटना को ए मान लेते हैं और द्वितीय पासे पर विषम संख्या आने की घटना को बी है। तो घटना ए और बी है, घटना ए और बी क्या है? क्या वो परस्पर अपवर्जी हैं? क्या वो स्वतंत्र और परस्पर अपवर्जी हैं? क्या वे परतंत्र घटना है? परतंत्र मतलब होता है डिपेंडेंट, ठीक है, इंग्लिश ज्यादा बेटर होगा। और स्वतंत्र मतलब होता है इंडिपेंडेंट, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये क्या होगा उसको हम लोगों को चेक करना है। तो इसमें से देख लीजिए, स्वतंत्र घटना मतलब क्या होता है, जो एक दूसरे पर डिपेंड नहीं करते हैं उसको स्वतंत्र, इंडिपेंडेंट मतलब एक दूसरे पर डिपेंड नहीं करता है। और परतंत्र मतलब जो एक एक दूसरे पर क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं। डिपेंडेंट मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये एक थैला है, इसमें बहुत सारे बॉल हैं, ठीक है। अब इसमें से एक एक करके बॉल निकालेंगे, इसमें से हम लोग एक एक करके बॉल निकालेंगे और एक बॉल निकाले उसके बाद दूसरा बॉल निकालेंगे, तो वो पहला बॉल पर जो दूसरा बॉल होगा वो पहला बॉल पर क्या करेगा, डिपेंड करेगा। अगर हम लोग वापस इसमें ना रखें तो जो दूसरा बॉल होगा वो पहला बॉल पर क्या करेगा, डिपेंड करेगा। तो ऐसे जो घटनाएं होती हैं इसको हम लोग डिपेंडेंट इवेंट कहते हैं, ठीक है। तो डिपेंडेंट है कि नहीं ये हमको चेक करना है, है ना। परस्पर अपवर्जी में क्या होता है और स्वतंत्र, इन दोनों में एक अंतर होता है। परस्पर अपवर्जी में क्या होता है, अगर हम लोग उनका इंटरसेक्शन निकालें, दो घटनाओं का इंटरसेक्शन निकाले तो वो हमको फाई देता है। और अगर हम लोग उसका प्रायिकता निकाल लें, अगर उसके इंटरसेक्शन का प्रायिकता निकाल लें तो फाई मतलब जीरो, ठीक है। नंबर, इसमें से नंबर लिखोगे तो जीरो होगा और केवल इंटरसेक्शन फाई होता है ना। इसमें से नंबर लिखेंगे तो संख्या लिखना पड़ेगा, फाई नहीं लिख सकते। तो यहाँ पर इंटरसेक्शन देखेंगे तो फाई होगा, नंबर लिखेंगे तो जीरो होगा, तो प्रायिकता भी क्या होगा, जीरो होगा। तो उसका जो प्रायिकता होता है वो शून्य होता है, ठीक है, अगर उनके इंटरसेक्शन का। और उसी प्रकार से अगर ये कौन से घटना हो तो परस्पर अपवर्जी घटना हो तो ना, और अगर वो स्वतंत्र घटना हो तो स्वतंत्र घटना हो तो पी ए इंटरसेक्शन बी जो होता है उसका मान जो होता है P A into P B के बराबर होता है। उस कंडीशन में इसका मान किसके बराबर हो जाता है, P A into P B के बराबर हो जाता है। तो चलिए हम लोग इसमें चेक कर लेते हैं किस तरह से दिया है। तो इसमें बोला है माना कि प्रथम पासे पर सम संख्या आता है उसको ए घटना माना गया है, द्वितीय पासे पर विषम संख्या आने की घटना को बी माना गया है। तो चलो हम लोग इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। तो ए घटना क्या दिया है, तो ए घटना को हम लोग थोड़ा लिख लेते हैं। तो ए घटना में क्या दिया है, प्रथम पासे पर क्या आना चाहिए, सम संख्या। तो प्रथम पासे पर सम होना चाहिए, दूसरा क्या है उससे कोई मतलब नहीं। तो क्या क्या होगा, दो एक होगा, उसी प्रकार से दो दो हो सकता है, दो तीन हो सकता है, इसी तरह से इसको आगे जाएंगे तो दो छह तक जाएगा जी, ठीक है। उसी प्रकार से चार एक हो सकता है, चार दो हो सकता है, चार तीन हो सकता है, चार चार हो सकता है, चार पांच हो सकता है, पूरी तरह से लिख दे रहा हूं, और चार छह हो सकता है। उसी प्रकार से और देखेंगे तो छह एक हो सकता है, छह दो हो सकता है, छह तीन हो सकता है, ठीक है, और <clears throat> इसको भी लिखेंगे तो ये कहाँ तक जाएगा, छह छह तक जाएगा। तो अगर हम लोग एन ए निकाले हैं तो एन ए मतलब काउंट कर लीजिए, तो ये कितना हुआ, one two three four five और सिक्स, सिक्स आएगा तो छह छह बारह और छह अठारह, तो एन ए का मान कितना आ गया, अठारह। उसी प्रकार से बी घटना को देखते हैं, तो बी घटना क्या बोला है, बी घटना बोला है दूसरे पासे पर क्या आना चाहिए, विषम संख्या। पहले पासे पर क्या होगा उससे कोई मतलब नहीं, लेकिन दूसरा पासा क्या होना चाहिए, विषम होना चाहिए। तो पहला पासा पर हम लोग अगर लिखेंगे एक तो दूसरा पर एक ले लेते हैं, दो दूसरा को एक ले लेते हैं, तीन दूसरा को एक ले लेते हैं, चार दूसरा को एक ले लेते हैं, पाँच दूसरा को एक ले लेते हैं और छह दूसरा को क्या ले लिए, एक ले लिए। ठीक है, तो इसको भी अगर हम लोग देखेंगे उसी प्रकार से पहला इसको दो ले लिए, दो ले लेते हैं और दूसरा को तीन ले लिए, है ना। पहला को दो नहीं, पहला को एक, दूसरा को तीन, दो तीन, दूसरा पासा ना, पहला एक रखने ली हो सकता है या दो हो सकता है, दूसरा विषम होना चाहिए, तो दूसरा को विषम विषम लिखिए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, छह तीन तक हो सकता है। उसी प्रकार से एक पांच लिख सकते हैं, एक पांच दो पांच होगा, इसको भी लिखेंगे तो हम लोग कितना लिख सकते हैं, छह पांच तक लिख सकते हैं। तो अगर हम लोग एन बी भी देखें तो एन बी का मान कितना आ गया, आ, ये आ गया अट्ठारह। ठीक है, ये जो आ गया ये कितना आ गया, अट्ठारह आ गया। तो इन दोनों का इंटरसेक्शन निकाल लेते हैं। तो अगर हम लोग इसका इंटरसेक्शन देख लें तो ए और बी में कौन सा चीज है जो जो दोनों में कॉमन है, तो वो कॉमन होगा जो दूसरा वाला क्या होगा, दूसरा विषम होगा और पहला क्या होगा, सम होगा। तो कौन कौन सा कॉमन होगा इसमें से अगर हम लोग देखेंगे तो पहला सम एक तो ये होगा, ठीक है, तो दो एक होगा, उसी प्रकार से चार एक होगा और छह एक होगा। उसी प्रकार से आ, <clears throat> इसमें से और देखेंगे दो एक तो दो तीन होगा, चार तीन होगा और छह तीन होगा। ठीक है, उसी प्रकार से दो पांच होगा, चार पांच होगा और छह पांच होगा, जो दोनों में क्या आएगा, कॉमन आएगा। तो कुल नंबर कितने हो गए, तो नंबर अगर हम लोग इन दोनों का इंटरसेक्शन देखें तो ये कितना हो जाएगा, नौ हो गया। ठीक है, अब इसमें से हम लोग सबका प्रायिकता निकाल लेते हैं। तो प्रायिकता अगर हम लोग इसका निकाल लें, देखिए दो पासा है तो एन एस का मान कितना हो जाएगा, दो पासा माने छह गुणित छह, मतलब कितना हो गया, छत्तीस आ गया। तो यहाँ पर अगर पी ए निकाल लें तो पी ए का मान क्या हो जाएगा, अट्ठारह बटा छत्तीस, ठीक है, मतलब एक बटा दो। उसी प्रकार से पीबी का मान निकाल लेंगे, पीबी का मान निकाल लेते हैं तो पीबी का मान कितना हो जाएगा, ये भी अट्ठारह बटा दो, अठारह बटा छत्तीस मतलब एक बटा दो, सॉरी, है ना। उसी प्रकार से पी ए इंटरसेक्शन बी निकाल लेते हैं, तो ए इंटरसेक्शन बी अगर निकालेंगे तो ये हो जाएगा नौ बटा छत्तीस, कहने का मतलब ये हो जाएगा एक बटा चार। अब देखिए क्या ये सेटिस्फाई कर रहा है, तो P A intersection B equal to, देखिए इसको अगर हम लोग निकालें तो P A into P B लिख सकते हैं, अगर स्वतंत्र है तो। तो यहाँ पर चूँकि इंटरसेक्शन निकल रहा है, मतलब ये तो स्वतंत्र घटना होगा, फ़िलहाल अपवर्जी घटना तो नहीं होगा। अपवर्जी घटना में शून्य होता है, तो स्वतंत्र होगा कि नहीं वो कंफर्म कर लीजिए। तो ये वन अपॉइंट टू, ये वन अपॉइंट टू, तो कितना आ गया वन बाई फोर। देख लीजिए इसका मान भी कितना आया है वन बाई फोर, मतलब पक्का ही ये कौन सा घटना है, स्वतंत्र घटना है। इस तरह से आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारा कौन सा सही होगा, है ना, स्वतंत्र और अपवर्जी। अपवर्जी तो फ़िलहाल है ही नहीं, अपवर्जी ये भी नहीं है, परतंत्र ये भी नहीं है, मतलब ऑप्शन डी हमारा क्या होगा, सही होगा, क्योंकि ये स्वतंत्र घटना होगा, ठीक है, ओनली स्वतंत्र घटना होगा, इस कारण से हमारा ऑप्शन डी क्या होगा, सही होगा। इसको आप ना यही से भी देख सकते थे। देखिए पहले पासे पर सम और दूसरे पासे पर भी सम, एक दूसरे पर डिपेंड ही नहीं कर रहा है, एक दूसरे पर क्या कर रहा है, डिपेंड ही नहीं कर रहा है। इसका मतलब ये इंडिपेंडेंट इवेंट होगा, मतलब इंडिपेंडेंट होगा, ठीक है। तो कहने का इसको हम लोग देख सकते थे या फिर ऐसे चेक भी कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं 64, 64 क्वेश्चन क्या है। 64 क्वेश्चन, निम्न आंकड़े समष्टि के रूप में विचार कीजिए, प्रत्येक आंकड़ा में पाँच जोड़ दिया जाए तो इसका माध्य मानक विचलन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए जो भी आंकड़ा दिया है इसमें सब में यदि पाँच हम लोग जोड़ देते हैं तो माध्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा और मानक विचलन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसको हमको चेक करना है। तो इस आंकड़े की हमको कोई जरूरत नहीं है। देखिए क्या होता है, अगर इसमें से अगर देखेंगे तो हमारा इसमें पहला ऑप्शन क्या बोला है, माध्य और मानक विचलन दोनों में पाँच बढ़ जाएगा बोला है। ऑप्शन बी क्या कहता है, माध्य अपरिवर्तित रहेगा, माध्य कोई चेंज नहीं होगा, जो पहले है वही होगा, लेकिन माध्य जो मानक विचलन है उसमें पाँच की वृद्धि हो जाएगी। सी ऑप्शन क्या कह रहा है, मानक विचलन अपरिवर्तित रहेगा किंतु माध्य में पाँच की वृद्धि हो जाएगी। और डी ऑप्शन क्या कहता है, माध्य और मानक विचलन दोनों ही अपरिवर्तित रहेंगे। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसको हम लोग थोड़ा देख लेते हैं। तो अगर हम इसका गुण जान रहे होंगे, है ना, समांतर माध्य का अगर गुण जानते होंगे तो समांतर माध्य का गुण क्या होता है, यदि कोई भी आंकड़ा है जैसे x1, x2, है ना, xn का, इसका जो आंकड़ा है इसका समांतर माध्य मान लेते हैं x बार है, तो यदि हम लोग सभी में ए ऐड कर देते हैं, ए जोड़ देते हैं या तो ए घटा देते हैं, ठीक है, तो उस समय समांतर माध्य में वो जुड़ जाता है या तो घट जाता है। अगर जोड़े हैं तो जुड़ जाएगा और घटाए हैं तो घट जाएगा, ठीक है। जैसे आपको अच्छे से डिटेल से थोड़ा समझा दे रहा हूं, ठीक है, ये वैसे ही होता है। और अगर मानक विचलन के बारे में बात करें तो मानक विचलन में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। अगर उसमें जोड़ दिए हैं या घटा दिए हैं तो उस समय जो मानक विचलन होता है, मानक विचलन जो होता है वो आपका नो चेंज होता है।
ठीक है, वो कभी भी परिवर्तित नहीं होता है। अब सोचेंगे ये कैसा होता है, तो इस गुण को आपको पता है तो ठीक है, नहीं तो मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करके बता रहा हूँ। जैसे देख लेते हैं, हमारे पास मान लीजिए आंकड़े हैं x one, x two, dash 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 x n है, ठीक है। इन सब का सम मान लेता हूं मैं सिग्मा एक्स है, इन सबको जोड़ने पर कितना है, सिग्मा एक्स है, ठीक है। तो समांतर माध्य कितना हो गया, तो समांतर माध्य एक्स बार बराबर हो जाएगा सिग्मा एक्स बाई क्या हो जाएगा, एन, है ना, सिग्मा एक्स बाई एन होता है समांतर माध्य। अब सब में ए जोड़ देते हैं, सब में ए जोड़ देते हैं, तो सब में अगर ए जोड़ दें तो एक्स वन प्लस ए होगा, दूसरा आंकड़ा एक्स टू प्लस ए होगा, फिर तीसरा क्या हो जाएगा, इसी तरह से ये क्या हो जाएगा, एक्स एन प्लस ए हो जाएगा। तो अगर इन सबको हम लोग जोड़ दें तो इन सबको जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, x one plus A plus x two plus A plus dash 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 x n plus A. अब देखिए x one plus x two plus x three plus x n, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, सिग्मा एक्स लिख सकते हैं, ठीक है, और प्लस ए, तो ए एक बार, दो बार, तीन बार, देखिए दो है तो दो बार है, तीन होगा तो तीन बार, तो एन है तो कितना बार, एन बार, तो एन बार इसको ए लिख सकते हैं, ठीक है, एन बार क्या लिख सकते हैं, ए। तो नया समांतर माध्य क्या होगा, तो नया समांतर माध्य देखेंगे तो अगर हम लोग नया समांतर माध्य देखेंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा x जो होगा, मान लेते हैं एक्स वन बार है, तो एक्स वन बार जो होगा वो सेम सभी आंकड़ों का योग बटा संख्या बटा क्या होगा, एन। तो यहाँ पर देखिए sigma x by n plus n by A by n लिख सकते हैं, एन एन कैंसिल हो गया, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, सिग्मा आ, केवल एक्स बार लिख सकते हैं, पहले वाला समांतर माध्य देख लीजिए, x sigma x by n को क्या लिखे हैं, एक्स का बार, ठीक है, और प्लस क्या आया, ए। तो नया समांतर माध्य में क्या होता है, ए जुड़ जाएगा। अब देखिए मानक विचलन कैसे नो चेंज होता है, तो मानक विचलन का अगर हम लोग फॉर्मूला देखें तो मानक विचलन का हमारे पास फॉर्मूला होता है, मानक विचलन बराबर होता है root sigma x minus m का स्क्वायर बाई क्या होता है, एन। ये हमारे पास फॉर्मूला होता है। अब देखिए यहाँ पर मेन देखिए, ये जो x है इसमें a जोड़े हैं, है ना, और m जो होता है उसमें भी a क्या होता है, a अगर जुड़ा है तो वो भी जुड़ जाएगा। इस कारण से ये जो रिजल्ट आएगा वो भी सेम आएगा। देखिए मान लीजिए इसको वन ले लिया, तो वन लूंगा तो इसमें चेंजेस क्या किए हैं, चेंजेस ये किए हैं कि x में a जुड़ा है और m में भी क्या है, a जुड़ गया। देख लीजिए m कितना आया, नया m क्या आया, नया m में a जुड़ के आया, तो यहाँ पर भी क्या आ गया, m प्लस a हो जाएगा।
ठीक है, प्लस एक हो जाएगा ऐसे करके, बाई क्या होगा एन। तो कुल मिला के इसको अगर हम लोग ब्रैकेट को खोलेंगे तो अगर मैं इस ब्रैकेट को खोल दूं तो ये जो ए होगा ये माइनस हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, ए क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। और अगर ये माइनस हो गया तो ये ए, ए कट जाएगा, मतलब नया समांतर माध्य भी क्या आएगा, वही आएगा। नहीं, नया जो मानक विचलन होगा वो भी वही होगा जो पुराना मानक विचलन होगा। इसका मतलब मानक विचलन का मान नो चेंज, मानक विचलन कभी भी परिवर्तित नहीं होता है यदि कोई भी संख्या को जोड़ दिया जाए या घटा दिया जाए, केवल जोड़ने पर नहीं घटाने पर भी। ठीक है, तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो ऑप्शन सी हमारा सही होगा। मानक विचलन जो होगा वो चेंज नहीं होगा, किंतु मानक माध्य में जो होगा पांच की क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी। तो हमारा ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए 65, 65 क्वेश्चन क्या है, एक थैले में चार लाल गेंद और तीन काले बॉल हैं। एक दूसरे थैले में दो लाल चार काला बॉल है। एक थैला यादृच्छिक रूप से चुना जाता है, चुने गए थैले से एक बॉल निकाला जाता है, निकाले गए बॉल के लाल होने की प्रायिकता ज्ञात करना है। तो हम लोगों को निकाल, तो इसमें से देखिए दो थैला है, थोड़ा सा बना देता हूं, दो थैला है, दो बॉक्स या दो थैला है समझिए। और इसमें क्या बोला है, एक थैला में जो है चार लाल बॉल है, है ना, चार रेड बॉल है और तीन ब्लैक बॉल है। ठीक है, और दूसरे थैला में कितने हैं, तो दूसरे थैला में दो रेड बॉल है और चार ब्लैक बॉल हैं। ठीक है, अब क्या बोला गया है, इन दोनों थैलों में से एक थैला को पहले चुनाव करना है, इन दोनों थैला में से एक थैला चुनाव करना है और उसमें से एक बॉल निकालना है, और वो बॉल कौन सा होना चाहिए, लाल, तो होने की प्रायिकता निकालना है। तो देख लीजिए इसमें थैला कितना है, दो। तो यहां पर हम लोग ये कर सकते हैं कि पहला थैला को चुनाव करें और उसमें से लाल बॉल निकालें, पहला थैला और लाल, या फिर ये हो सकता है कि दूसरा थैला और उसमें से लाल हो। ठीक है, अगर हम लोग पहला थैला का चुनाव करते हैं उसमें से लाल गेंद निकाल लेते हैं, या तो दूसरा का चुनाव करते हैं उसमें से लाल गेंद हो सकता है, या होगा ना बीच में, क्योंकि एक ही लाल, लाल गेंद निकालना है। तो पहला थैला का चुनाव हम लोग दोनों थैलों में से पहला थैला का चुनाव कितने प्रकार से कर सकते हैं, तो देखिए दो थैला कितने हैं, दो, तो पहला थैला का चुनाव करने का तरीका एक बटा दो, और, और माने गुणा या माने धन, ठीक है, और उसमें से लाल गेंद होने की प्रायिकता, तो लाल कितने हैं, चार, ठीक है, और टोटल गेंद कितने हैं पहला थैला में, सात, पहला थैला में टोटल कितने हैं? सात। उसी प्रकार से या दूसरा थैला को चुनाव कितने प्रकार से कर सकते हैं? एक बटा दो। और उसमें से लाल गेंद निकालने की प्रायिकता क्या होगा? दो बटा टोटल गेंद कितने हैं दूसरे थैला में? छह। तो दो बटा कितना हो जाएगा? छह। अब इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको अगर हम लोग सॉल्व करें तो दो एकम दो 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 ने चार, दो एकम दो दो एकम दो कट गया। तो यहाँ पर फाइनली आया दो बटा सात धन एक बटा छह। हल कीजिए, छह दो नी बारह, सात एकम सात, सात छक्का बयालीस। तो ये हो जाएगा उन्नीस बटा क्या हो जाएगा? बयालीस। तो उन्नीस बटा बयालीस हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। मतलब ऑप्शन सी जो होगा वो क्या होगा? हमारा सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? विस्तार आर माध्य के सापेक्ष चतुर्थक विचलन क्यूडी के मध्य अनुभाविक संबंध है। इसमें बोला है an empirical relationship between range, है ना, रेंज आर और quartile deviation, quartile deviation QD, ठीक है, के बीच में कौन सा रिलेशन सही होता है। तो इसको अगर हम लोग देखें तो मैं आप लोगों को एक तरीका बता रहा हूं कि एसडी, ठीक है, एसडी, एमडी और क्यूडी। एसडी मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन, एमडी मतलब मीन डेविएशन और क्यूडी मतलब क्वार्टाइल डेविएशन। एस मतलब क्या होगा? स्टैंडर्ड, ठीक है, और एम मतलब क्या होगा? मीन डेविएशन, और क्यूडी मतलब ये क्यूडी मतलब इसमें दिया है क्वार्टाइल डेविएशन। इन दोनों के बीच में एक रिलेशन होता है। ये रिलेशन आप याद रख लीजिए, हमेशा ये काम आएगा। तो इसके बीच में एकदम सिंपल सा है, एसडी लिखिए, एमडी लिखिए, क्यूडी लिखिए, तीनों को बराबर कीजिए और सामने में लिखिए फोर फाइव सिक्स, ये होता है। इनके बीच में रिलेशन ये होता है कि four time S D equal to five time M D equal to six time Q D. ये ती, तीनों जो होते हैं इस तरह से बराबर होते हैं। अब इसमें से एक दिया है, एक नहीं दिया है, तो किसी भी दो में से आप निकाल सकते हैं। उसी प्रकार से रेंज और क्यूडी के बीच में क्या रिलेशन होता है, तो रेंज और क्यूडी के बीच में अगर हम लोग रिलेशन देखें एसडी के बीच में जी, तो रेंज इक्वल टू होता है सिक्स टाइम एसडी होता है, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। रेंज इक्वल टू क्या होता है, सिक्स टाइम क्या होता है, एसडी। तो हम लोगों को रेंज और किसके बीच में रिलेशन डालना है, क्यूडी। आर और किसके बीच में रिलेशन चाहिए, क्यूडी। तो हम लोग सबसे पहले यहां से एसडी निकाल लेते हैं और क्यूडी। तो एसडी और क्यूडी के बीच में अभी रिलेशन मैं आपको बताया क्या है, four S D equal to six Q D है, ठीक है, यहाँ से हम लोग काट लेते हैं, दो दो ने चार, दो तिया छह। तो एस डी इक्वल टू क्या आया? Two, three by two Q D. ठीक है, थ्री बाई टू क्या आ गया? क्यू डी। अब हम लोगों को क्या चाहिए? आर चाहिए। आर और क्यू डी के बीच चाहिए ना, तो आर और किसके बीच में रिलेशन होता है? एस डी। क्या होता है? सिक्स टाइम। तो यहाँ पर एस डी का वैल्यू पुट कर दीजिए। एस डी का वैल्यू क्या है? Three by two Q D. Two one जा टू, टू थ्री जा सिक्स, है ना, तो तीन तिया कितना हो गया? नौ, नाइन क्यू डी। तो यहाँ पर आर इक्वल टू क्या होता है? Nine Q D. ये हमारा ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी ऑप्शन क्या होगा? सही। R equal to nine Q D, ये हमारा क्या होगा? सही होगा। ठीक है, ये सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं 67 67 क्वेश्चन क्या दिया है? निम्न में से कौन सी विषम समष्टि आंकड़े के लिए केंद्रीय अवस्थी अवस्थिति के माप के लिए सर्वाधिक उपयुक्त माप है? ठीक है, तो इसको आप लोग पढ़े होंगे। तो विषम समष्टि आंकड़े है तो सबसे केंद्रीय केंद्रीय जो स्थिति होता है उसके सर्वाधिक उपयुक्त माप किसको माना जाता है? तो मध्यिका को सर्वाधिक उपयुक्त माप माना जाता है। माध्य नहीं होता, बहुलक नहीं होता, परिसर नहीं होता। ठीक है, मध्यिका जो होता है वो आपका बेस्ट होता है, केंद्रीय सेंट्रल है ना, लोकेशन आपको पता करना है। तो ये आपका केंद्र को अच्छे से कौन डिनोट करता है? मध्यिका डिनोट करता है। ठीक है, तो बी हमारा ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट दिया है 68 नंबर क्वेश्चन, यदि दो घटनाएँ ए और बी स्वतंत्र घटनाएँ हैं तो सत्य वचन है। अगर ए और बी स्वतंत्र है तो इसमें से कौन कौन सा सही है? उनका कॉम्प्लीमेंट भी स्वतंत्र होगा, एक का कॉम्प्लीमेंट और एक खाली वाला भी स्वतंत्र होगा, या फिर इसका कॉम्प्लीमेंट इसका खाली वाला स्वतंत्र होगा, या उपरोक्त सभी। तो ये हमारा डी ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। और कैसे? तो इसको मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दे रहा हूं। जैसे आप लोग पढ़े होंगे पी ए इंटू बी, ठीक है, तो अगर ये दोनों स्वतंत्र हैं तो उस कंडीशन में इसको हम लोग अलग अलग गुणा लिख सकते हैं, P A into P B कर सकते हैं। अगर एक का कॉम्प्लीमेंट लगा है, है ना, और अगर ये दोनों स्वतंत्र घटनाएँ हैं तो भी इसको हम लोग अलग अलग कर सकते हैं स्वतंत्र के रूप में। ठीक है, उसी प्रकार से अगर दोनों में कॉम्प्लीमेंट लगा है तो भी हम लोग इसको अलग अलग कर सकते हैं गुणा के रूप में। ठीक है, और अगर हमारे पास एक ए में नहीं लग के बी में कॉम्प्लीमेंट है तो भी आप इसको क्या कर सकते हैं, अलग अलग कर सकते हैं। ये फॉर्मूला आप लोग पढ़े होंगे। ठीक है, तो कहने का मतलब ये चारों क्या होते हैं, सही होते हैं। अगर ए और बी स्वतंत्र हैं तो उनके कॉम्प्लीमेंट, एक का कॉम्प्लीमेंट एक खाली वो भी स्वतंत्र होता है, दोनों के कॉम्प्लीमेंट भी स्वतंत्र होते हैं। तो हमारा ये जो तीनों ऑप्शन होगा वो क्या हो जाएगा, सही होगा। मतलब दोनों कॉम्प्लीमेंट भी स्वतंत्र होंगे, है ना, खाली वाले भी स्वतंत्र होंगे, एक कॉम्प्लीमेंट और एक खाली जिसमें कॉम्प्लीमेंट ना लगा हो वो भी स्वतंत्र होंगे, वो भी सही होगा। तो ये तीनों ऑप्शन सही है, इसका मतलब डी ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं सिक्सटी नाइन।
69 क्या बोला है? ए और बी दो परस्पर अपवर्जी घटनाएँ हैं, तो P A by A union B बराबर होगा, ठीक है। तो इसका मान किसके बराबर होगा वो हमको निकालना है। सबसे पहले ये बोला है ए और बी जो होंगे वो परस्पर कैसे घटनाएँ हैं, अपवर्जी। अपवर्जी घटनाओं की एक कंडीशन मैं बताया था, उन दोनों का इंटरसेक्शन क्या होता है, ठीक है, एक मिनट, दोनों का इंटरसेक्शन अगर हम लोग देखें तो वो क्या होता है, फाइव। और प्रायिकता अगर देखें तो प्रायिकता का मान क्या हो जाएगा, शून्य होता है। प्रायिकता का मान हम लोग देखेंगे तो वो क्या होता है, शून्य होता है, ठीक है। इंटरसेक्शन <clears throat> ये शून्य होता है, अपवर्जी घटना है। तो हमको निकालना क्या है, ये P A by P A intersection B, नहीं यूनियन है, यूनियन, इंटरसेक्शन तो हो ही नहीं सकता, यहाँ यूनियन दिया है। एक मिनट देख लेते हैं, चेक कर लेता हूं, ऊपर देख लीजिए, हाँ P A by A union B, इसका मान किसके बराबर होगा वो हमको निकालना है। तो देखिए इसको मैं ऐसे कर लेता हूं, इतने को मैं एक्स मान लेता हूं, तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर हम लोग लिख सकते हैं पी ए बाई एक्स। अभी हम लोग देखे थे इसका फॉर्मूला क्या होता है, P A intersection X by क्या हो जाएगा, पी एक्स, ऐसा लिख सकते हैं। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो पी ए यूनियन एक्स का वैल्यू रखो, तो ये एक्स का वैल्यू क्या है, A union B by X का वैल्यू रखो, ए यूनियन क्या हो गया, बी। अब इसमें से देखिए A intersection A union B, तो यहां पर देखिए ए और बी का यूनियन और इसका फिर किसी के साथ में इंटरसेक्शन निकालेंगे। मान लीजिए इंटरसेक्शन बी निकालते हैं तो इसका जो वैल्यू होता है वो बी के बराबर होता है। अगर हम लोग ए और बी का यूनियन निकालते हैं और इंटरसेक्शन ए के साथ निकालते हैं तो इसका वैल्यू ए के बराबर है ना। इसका वैल्यू किसके बराबर होता है, ए के बराबर होता है, क्योंकि ए और बी का दोनों का आप यूनियन निकाल रहे हैं और उसी में से किसी एक का इंटरसेक्शन निकाल रहे हैं, तो कॉमन कौन आएगा, जो उन दोनों में से कॉमन रहेगा, तो बी रहेगा तो बी और ए रहेगा तो ए। तो ऊपर में देख लीजिए, ऊपर में क्या हो जाएगा, तो ऊपर को हम लोग लिख सकते हैं पी ए और नीचे में क्या आ गया, पी ए यूनियन बी। तो पी ए यूनियन बी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसका फॉर्मूला होता है P A plus P B minus P A intersection क्या लिख सकते हैं, बी लिख सकते हैं, ठीक है। अब देख लीजिए पी ए इंटरसेक्शन बी का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है, तो यहां पर हमारे पास आ जाएगा पी ए बाई क्या हो जाएगा, पी ए प्लस क्या हो जाएगा, पी बी।
ठीक है, क्योंकि अपवर्जी घटनाएँ हैं और अपवर्जी घटना में दोनों का इंटरसेक्शन क्या होता है? ज़ीरो। तो ये P A by P A plus P B, ये हमारा ऑप्शन क्या होगा? सही। कौन सा ऑप्शन दिया है उसको देख लेते हैं। तो <clears throat> देख लीजिए, पहला ऑप्शन ही सही होगा। देख लीजिए पी ए बाई क्या दिया है? P A plus P B, ये हमारा क्या होगा? सही होगा। तो पहला ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। Seventy number, seventy number question क्या बोला है? द्विपद बंटन दिया है, बाइनरी बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन है ये, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन एन और पी के रूप में है, ठीक है, जिसमें माध्य जो है चार है, प्रसरण जो है, प्रसरण जो है आपका चार बटा तीन है। तो प्रायिकता हमको निकालना है x greater than equal than five, ठीक है, तो इसको हम लोगों को निकालना है। तो माध्य मतलब क्या होता है? एनपी, और प्रसरण कितने को बोलते हैं? एनपीक्यू। अगर आप बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन पढ़े होंगे तो माध्य को किससे डिनोट किया जाता है? एनपी, और प्रसरण को किससे डिनोट किया जाता है? एनपीक्यू। एन माने नंबर और पी माने घटित होने की प्रायिकता और क्यू माने ना घटित होने की प्रायिकता, ठीक है। तो इसमें से एनपी का वैल्यू कितना दिया है? चार है, और एनपीक्यू का वैल्यू कितना दिया है? स्मॉल क्यू लिख ले रहा हूं, एक मिनट, ठीक है। एनपीक्यू का वैल्यू कितना दिया है? चार बटा तीन है, ठीक है। तो यहाँ से एनपी का वैल्यू रखिए चार क्यू इक्वल टू क्या आ गया? चार बटा तीन, चार चार कट गया तो क्या आ गया? क्यू का मान कितना आ गया? एक बटा तीन। तो यहाँ पर फाइनली क्यू का मान कितना आ गया? एक बटा तीन। तो पी का मान one minus one by three, इसका मतलब टू बाई क्या आ गया? थ्री आ गया। अब हमको निकालना क्या है? X greater than equal than five, पाँच या पाँच से ज्यादा, ठीक है। तो सबसे पहले एन भी निकाल लीजिए, एन कितना है, क्योंकि पाँच और पाँच से कितना ज्यादा, तो एन का मान निकाल लेते हैं। तो यहाँ से देखिए पी का मान कितना आया? वन बाई थ्री, क्यू का मान टू बाई थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम लोग आ, क्या बोलते हैं एन का मान निकालेंगे तो यहाँ पर पुट कर देते हैं, एन पी का मान कितना आ गया? Two by three equal to क्या आया? फोर। तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, और इसको यहाँ मल्टीप्लाई कर लीजिए तो एन का मान आ गया सिक्स। तो फाइनली एन का मान कितना आ गया? छह। तो इसमें कितना बार उसको फेंका गया है? छह बार उसको फेंका गया है, समझिए, ठीक है। तो टोटल एन कितना आ गया? छह आ गया। तो इसका फॉर्मूला होता है हमारे पास, जब भी ऐसे निकालेंगे तो इसका फॉर्मूला होता है एन सी आर क्यू का पावर एन माइनस आर और पी का पावर are, ठीक है। पी का पावर क्या होता है? आर. अब जितना बार भी निकालना है, फोर है तो आर का ये, ये जो आर का वैल्यू होता है ना, अगर ये फोर है तो फोर रखिए, फाइव है तो फाइव रखिए, सिक्स है तो सिक्स रखिए। तो हमको निकालना किसका वैल्यू है? तो यहाँ पर देख लीजिए, हमको निकालना है P x greater than equal than five. इसका मतलब हमको निकालना है P एक्स बराबर पाँच के लिए प्लस पी एक्स बराबर छह के लिए। मतलब पाँच के लिए भी निकालना है और किसके लिए निकालना है? छह के लिए निकालना है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा? आर का मान एक, इसमें पाँच, आर का मान क्या हो गया? छह। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? एन सी एन सी पाँच, क्यू का पावर क्या हो जाएगा? N minus R, N minus पाँच और पी का पावर क्या हो जाएगा? पाँच। प्लस यहाँ पर भी एन सी सिक्स, पी का पावर क्यू का पावर क्या हो जाएगा? एन माइनस आर, तो एन माइनस आर का मान सिक्स हो गया और पी का पावर क्या हो जाएगा? सिक्स। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। सबका वैल्यू पुट कर देता हूँ मैं, सबका वैल्यू पुट कर देता हूँ। तो यहाँ पर एन का वैल्यू क्या है? Six, six C five, P का वैल्यू, क्यू का value one by three, six minus five और पी का वैल्यू कितना है? Two by three power five. उसी प्रकार से सिक्स सी सिक्स, ठीक है, और क्यू मतलब वन बाई थ्री का पावर सिक्स माइनस सिक्स और पी ये हो जाएगा टू बाई थ्री का पावर क्या हो जाएगा? सिक्स। अब ये तो ज़ीरो हो गया, तो किसी का पावर ज़ीरो माने एक हो जाता है, तो ये तो फ़िलहाल एक हो जाएगा, ठीक है। तो इसको बाकी को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है, दोनों में कॉमन ले लेते हैं। इसमें से सबसे पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। Six C five, six C five का वैल्यू कितना हो जाएगा? तो इसको अगर हम लोग देखेंगे तो factorial six, factorial five, factorial six minus five, ठीक है, सॉल्व करेंगे तो, और यहाँ पर आ जाएगा वन बाई थ्री इंटू क्या हो जाएगा? टू बाई थ्री का पावर क्या हो गया? फाइव। उसी प्रकार से सिक्स सी सिक्स का वैल्यू वन होता है, है ना, इसका भी, इसका वैल्यू जो होता है वो आपका, इसका वैल्यू अगर देखेंगे तो सिक्स लिख सकते हैं, सिक्स डायरेक्ट लिख सकते हैं अगर जान रहे हैं तो, क्योंकि एन सी आर को हम लोग ऐसे भी लिखते हैं, N C N minus R भी लिख सकते हैं। और यहाँ पर हमारे पास एक फॉर्मूला होता है, एन सी अगर वन दिया है तो उसका वैल्यू एन होता है। और यहाँ पर देखिए अगर वो आ, वैसे लगाएँगे फॉर्मूला तो सिक्स सी फाइव है तो six C six minus five लिख सकते हैं, तो सिक्स सी वन होगा, मतलब सिक्स लिख सकते हैं डायरेक्ट करेंगे तो, अगर वो आपको पता हो तो, और नहीं पता तो ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका वैल्यू भी वन हो गया, ठीक है, और ये हो गया टू बाई थ्री का पावर कितना आ गया? सिक्स आ गया। अब इसमें से सॉल्व कर लेते हैं। तो अगर हम लोग सॉल्व करें तो two by five, two by three का पावर फाइव कॉमन आ गया, यहाँ पर क्या बचा? सिक्स, इसको सॉल्व कर लीजिएगा, इसमें से सिक्स बचेगा, six into one by three plus यहाँ पर टू बाई थ्री आएगा, ठीक है, और सॉल्व कर लीजिए टू बाई थ्री का पावर सिक्स नहीं फाइव, और इसको सॉल्व कर लीजिए तीन एकम तीन, तीन दो ने छह, तो दो धन, इसको हल कीजिए दो बटा तीन है, तो आ, ये कितना हो जाएगा, आ, हल करेंगे तो तीन दो ने छह और छह दो, छह और दो आठ, ठीक है, इसको छह दो कितना हो गया? आठ। तो ये हो गया आठ बटा कितना आ गया? तीन। इंटू दो बटा तीन का पावर कितना आ गया? पाँच। तो अगर हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं, चार गुणित दो बटा तीन गुणित दो बटा तीन का पावर कितना लिख सकते हैं? पाँच। ठीक है, तो अच्छे से अगर हम लोग सॉल्व कर लें, ठीक है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं चार गुणित दो बटा तीन का पावर कितना हो जाएगा? छह। तो ये हमारा ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन दिया है, है ना, ये ऑप्शन डी हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। चार इंटू दो बटा तीन पूरे का पावर कितना? सिक्स। ये हमारा ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Seventy one number, seventy one number question क्या दिया है? ठीक है, इसमें दिया है निम्न में से कौन सा अपकिरण का चरम मूल्यों से न्यूनतम प्रभावित होता है। इसमें बोला है which measurement of dispersion is least effect by extreme value. तो एक्सट्रीम वैल्यू से कौन सबसे कम प्रभावित होता है उसको हम लोगों को निकालना है। तो रेंज, तो रेंज जो होता है वो एक्सट्रीम वैल्यू से प्रभावित होता है, बिल्कुल होता है एक्सट्रीम या लास्ट वैल्यू। तो रेंज का क्या होता है? रेंज मतलब क्या होता है, जैसे जो भी नंबर दिया है, मान लीजिए इसमें क्या होता है, रेंज निकालने का तरीका क्या होता है, नंबर जो होता है वो first last number minus first number, ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, उसका रेंज। मतलब ये लीस्ट वैल्यू से इफेक्ट होता है। माध्य विचलन जो होता है ये भी इफेक्ट होता है, मानक विचलन जो होता है ये भी इफेक्ट होता है, ठीक है, ये भी कुछ ना कुछ इफेक्ट होता है। तो सबसे कम इफेक्ट कौन होता है, तो वो होता है क्यूडी, क्वार्टाइल डेविएशन, चतुर्थक विचलन। क्वार्टाइल डेविएशन जो होता है वो सबसे कम प्रभावित होता है। कैसे, तो क्वार्टाइल डेविएशन के बारे में अगर जानेंगे तब आपको पता चल जाएगा क्वार्टाइल डेविएशन होता क्या है। जैसे मान लीजिए कोई भी नंबर है तो उसमें से मान लेते हैं नंबर है, तो उसका सबसे पहले मीन निकालते हैं, मध्य, इन दोनों का मध्य भाग निकाल लेते हैं, ठीक है। अब ये मध्य होता है, फिर इन दोनों का मध्य भाग निकाल लेते हैं सेंटर, और इन दोनों का मध्य भाग निकाल लेते हैं, ठीक है। तो क्यूडी किसको बोलते हैं, तो क्यूडी का हमारे पास फार्मूला होता है Q three minus Q one by क्या होता है, टू। ये हमारे पास फॉर्मूला होता है। तो ये लीस्ट वैल्यू से बहुत ही कम क्या होते हैं, प्रभावित होते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग बोल सकते हैं कि क्वार्टाइल डेविएशन जो होता है वो आपका सबसे कम प्रभावित होता है। नेक्स्ट देखते हैं 72 नंबर क्वेश्चन। 72 नंबर क्वेश्चन क्या बोला है, ए और बी दो स्वतंत्र घटनाएं हैं, सेम दिया है, तो उनका इंटरसेक्शन बराबर होगा, उन कॉम्प्लीमेंट। तो ये आपका ऐसे है पी ए यूनियन बी, अगर स्वतंत्र है तो इसको इंटू भी कर सकते हैं, इंटरसेक्शन को आप इंटू लिख सकते हैं और इंटू को आप अलग-अलग कर सकते हैं।
ठीक है, तो इसमें से अगर देखेंगे तो ये कॉम्प्लीमेंट है तो कॉम्प्लीमेंट भी लगा सकते हैं। अगर इन दोनों में कॉम्प्लीमेंट है तो दोनों में कॉम्प्लीमेंट लगेगा, अगर एक में कॉम्प्लीमेंट है तो एक में कॉम्प्लीमेंट लगेगा। ठीक है, मतलब हमारा पहला ऑप्शन तो सही है, पहला ऑप्शन तो सही है, लेकिन पहला को टिक मत लगा दीजिए, बाकी को चेक कर लेते हैं। अब देख लीजिए पहला और तीसरा देखिए सी ऑप्शन, तो सी तो ये दोनों का सेम है। पी ए का कॉम्प्लीमेंट को क्या लिख सकते हैं, वन माइनस पी ए लिख सकते हैं। पी बी का कॉम्प्लीमेंट को क्या लिख सकते हैं, वन माइनस पी बी लिख सकते हैं। मतलब ए और सी तो सेम है, ए और सी तो क्या है, सेम है, क्योंकि पी ए का डैश निकालना है तो इसको वन माइनस पी ए लिख सकते हैं। ठीक है, उसी प्रकार से पी बी का डैश निकालेंगे तो उसको वन माइनस पी बी लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारा ये भी ऑप्शन सही है। अब देखते हैं, चेक करते हैं ये भी सही है क्या, तो थोड़ा सा यहाँ पर देखते हैं, पी ए कॉम्प्लीमेंट फिर इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट इक्वल टू, तो यहाँ पर हम लोग डी मार्गन प्रमेय लगा सकते हैं। कौन सा प्रमेय लगा सकते हैं, डी मार्गन प्रमेय। तो डी मार्गन प्रमेय क्या होता है, अगर दोनों का इंटरसेक्शन दिया है और दोनों में कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है, तो हम लोग उसका यूनियन करके होल कॉम्प्लीमेंट लगा सकते हैं। ये डी मार्गन प्रमेय होता है। या फिर अगर दोनों का यूनियन करके दोनों में अलग-अलग कॉम्प्लीमेंट दिया है तो उसको हम लोग इंटरसेक्शन करके होल कॉम्प्लीमेंट लगा सकते हैं। तो ये यूनियन करके पूरे का कॉम्प्लीमेंट लगा सकते हैं, और इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं P A union one minus complement है तो इसको one minus P A union B भी लिख सकते हैं। तो हमारा बी ऑप्शन भी क्या है, सही है। इसका मतलब हमारा डी सही होगा, मतलब ये तीनों ऑप्शन क्या है, सही है। ठीक है, देख लीजिए स्वतंत्र घटना से बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं 73 नंबर क्वेश्चन। एक समष्टि में माध्य दिया है और मानक विचलन दिया है। माध्य एक्स बार, मानक विचलन सिग्मा। ठीक है, आंकड़ों का विचरण गुणांक निकालना है। विचरण गुणांक को कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस मतलब सीवी निकालना है। तो इसका तो फॉर्मूला होता है सीवी इक्वल टू क्या होता है, sigma by X bar into hundred. ठीक है, तो सिग्मा का वैल्यू कितना दिया है, 4.5। ठीक है, और ये माध्य कितना दिया है, 360 गुणित क्या हो गया, 100। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, इसको अगर हम लोग सॉल्व करें तो इसको हम लोग लिख सकते हैं फोर फाइव बाई एक जीरो और बढ़ा दीजिए और फिर काट दीजिए दो जीरो। अब हल कर लीजिए तो ये हो गया नौ पंचे पैंतालीस, नौ चौके छत्तीस, पांच बटा चार भाग देंगे तो चार एक कम चार, दशमलव लिए चार दूनी आठ और चार पंचे बीस, तो one point two five, one point two five आपका क्या होगा, सही होगा। तो 1.25% आपका क्या होगा, सही होगा, मतलब ऑप्शन बी हमारा क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं 64 नंबर क्वेश्चन 64 नंबर क्वेश्चन क्या है? प्रायिकता का। इसमें बोला है ए जो है उप समुच्चय है क्या का? बी का। तो प्रायिकता पी ए बाई बी का मान होगा, किसके बराबर होगा? तो इसमें से देखिए बोला है, मान लेते हैं ये बी है, ठीक है? तो ये जो ए है इसका उप समुच्चय है, ये वाला भाग को क्या बोलेंगे? ए, है ना? ये उसका क्या है? उप समुच्चय है। तो उस कंडीशन में P A by P B का मान निकालना है। तो ये भी देखिए तीन बार आ गया ना यही क्वेश्चन, ठीक है, यही फॉर्मूला से। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं? P A intersection B by P B लिख सकते हैं। अब देख लीजिए ए और बी का इंटरसेक्शन क्या होगा, तो इन दोनों का इंटरसेक्शन कौन होगा? इंटरसेक्शन मतलब कॉमन पार्ट, तो इन दोनों का कॉमन पार्ट कौन है? बी ए ही है कॉमन पार्ट। तो ऊपर को हम लोग क्या लिख सकते हैं? पी ए, नीचे क्या हो गया? पी बी। तो P A by P B हमारा क्या होगा? सही, मतलब ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 75 नंबर क्वेश्चन क्या बोला है? बर्नौली वितरण सफलता की प्रायिकता पी है, असफल होने की प्रायिकता क्यू है, तो माध्य और प्रसरण के बीच में उचित संबंध कौन सा है? तो अभी हम लोग देखें इसको भी, माध्य का फॉर्मूला क्या होता है? तो अगर हम लोग माध्य देखेंगे तो माध्य का अगर फॉर्मूला देखूँ तो माध्य का फॉर्मूला होता है एनपी और विचरण का फॉर्मूला होता है, विचरण या प्रसरण बोल सकते हैं, इसका होता है एनपीक्यू, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है? एनपीक्यू होता है, ठीक है। ये बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन है ना, तो इसमें अगर हम लोग देखेंगे तो ये दोनों कभी भी बराबर नहीं होते हैं। तो बड़ा कौन होता है? तो देख लीजिए इसमें ज्यादा वर्ड दिया है तो ज्यादा बड़ा होगा नहीं, इसमें हमेशा क्या होता है, माध्य जो होता है वो ग्रेटर देन होता है विचरण के, बराबर भी कभी नहीं होता, दोनों बराबर तो हो ही नहीं सकते। तो इसमें से एक बड़ा और एक छोटा होगा जी, तो बड़ा कौन होता है? माध्य बड़ा होता है हमेशा क्या से? विचरण से। और यहाँ से देख भी सकते हैं पी माने घटित होने की प्रायिकता और पी माने घटित होने की प्रायिकता, और इतना तो है ही, लेकिन इसमें क्यू भी है। क्यू माने क्या दिया है? ना घटित होने की प्रायिकता। तो ना घटित होने की प्रायिकता को गुणा कर दोगे तो वो तो और कम हो जाएगा ना, वो क्या हो जाएगा और क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। तो माध्य जो होता है वो हमेशा विचरण से क्या होता है? बड़ा होता है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? माध्य ग्रेटर देन विचरण, मतलब बी ऑप्शन हमारा क्या होगा? सही होगा, ठीक है। माध्य जो होगा वो प्रसरण से क्या होगा? हमेशा बड़ा होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, लीनियर प्रोग्रामिंग का आ गया। तो नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, LPP प्रत्येक ऋणेतर प्रतिबंध को संतुष्ट करता है। प्रत्येक हल जी, सॉरी, प्रत्येक हल ऋणेतर प्रतिबंध, ऋणेतर प्रतिबंध मतलब क्या होता है? Non negativity restriction, non negativity restriction को संतुष्ट करता है। तो प्रत्येक हल, हर एक हल क्या नॉन नेगेटिविटी होगा तो ये तो गलत है। हर एक हल नॉन नेगेटिविटी होना ज़रूरी नहीं है। कुछ हल नॉन नेगेटिविटी हो सकते हैं, लेकिन हर एक होना ज़रूरी नहीं है। दूसरा देखते हैं, LPP में प्रत्येक सुसंगत हल ऋणेतर प्रतिबिंब को संतुष्ट करता है। हाँ ये हो सकता है। अगर वो सुसंगत हल है तो वो ऋणेतर प्रतिबिंब ऋणेतर प्रतिबंध जो होता है, उसको ज़रूर संतुष्ट करता है। ठीक है? अगर वो फिजिबल सॉल्यूशन है तो वो जो होगा नॉन नेगेटिविटी रीजन को संतुष्ट ज़रूर करेगा। मतलब बी हमारा ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। ठीक है? अगर इसको ग्राफ से देखेंगे तो और समझ में आ जाएगा। मतलब बी हमारा क्या होगा? सत्य होगा। ए तो गलत है। ठीक है? नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रैखिक असमिका का दिया है, असमिका दिया है। इसमें से परिबद्ध क्षेत्र कौन से चतुर्थांश में है, इसको हमको ज्ञात करना है। तो इसमें से देख लीजिए दिया है, अगर हम लोग इसका ग्राफ खींचेंगे तो इस तरह से खींचते हैं। X plus वाई जो इनइक्वलिटी है ग्रेटर देन लेस देन उसको छोड़ दीजिए, इक्वल लिखिए तो वन, और इसको हम लोग लिख सकते हैं x by one plus y by one equal to one. उसी प्रकार से इसको भी कर सकते हैं, x minus y equal to one दिया है तो इसको आप लिख लीजिए x by one plus y by minus one equal to one. ठीक है, ये कैसा फॉर्म बन गया, ये x by a plus y by b equal to one का फॉर्म बन गया, और इसका ग्राफ हमको खींचना अच्छे से आता है। ठीक है, इसका ग्राफ क्या होता है, तो अगर हम लोग a और b दिया है तो इसका ग्राफ ऐसा होता है। ठीक है, अगर ये वाला डिस्टेंस को a, इसको क्या बोलते हैं b, ये x by a plus y by b का ग्राफ होता है equal to one. X by a plus y by b equal to one का ग्राफ इस तरह से लिखते हैं। यहाँ से यहाँ तक का a को लिखते हैं और यहाँ से यहाँ तक b को डिनोट करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया, एक तो वन वन आया है और एक क्या आया है, a का मान वन है लेकिन b का मान माइनस वन है। तो इसमें से अगर हम लोग ग्राफ खींचे तो कुछ इस तरह से बनेगा। मान लेते हैं ये इसको मैं ले लिया वन, ये तो एक्स एक्सिस है, ये हो गया y और ये हो गया y डैश। ठीक है, तो y में एक तो वन भी आया है और एक माइनस वन भी आया है। ठीक है, तो एक ग्राफ तो ऐसे बनेगा, एक ग्राफ इस तरह से बनेगा, इन दोनों से होते हुए जाएगा एक रेखा। ठीक है, और दूसरा रेखा किससे होकर जाएगा, इन दोनों से होकर के जाएगा, ऐसे करके। ठीक है, इनका इंटरसेक्शन ये वाला होगा। ठीक है, तो अब इसमें से सॉल्यूशन देखते हैं। तो सॉल्यूशन देखने के लिए क्या करते हैं, इसमें जीरो जीरो रख के देखिए दोनों में। अगर मैं इसको जीरो जीरो रखिए, मूल बिंदु रख को देखते हैं रख के, तो जीरो जीरो रखेंगे तो जीरो धन जीरो क्या आ गया, जीरो। ठीक है, तो ये जो रिलेशन है ये ट्रू है कि फॉल्स है? क्या वन जो होता है जीरो से बड़ा होता है? बिल्कुल ये ट्रू है।
तो इसका जो सॉल्यूशन होगा वो मूल बिंदु की ओर होगा। इसमें देख लेते हैं, इसमें अगर ज़ीरो ज़ीरो रखेंगे तो ये भी ज़ीरो ज़ीरो आएगा, वन ग्रेटर देन, ये भी रिलेशन आपका क्या बता रहा है, ट्रू, क्योंकि इसमें भी ज़ीरो ज़ीरो रखेंगे ग्रेटर देन वन आएगा और वन जो होगा वो हमेशा बड़ा होता है, मतलब ये रिलेशन ट्रू है। तो इन दोनों का सॉल्यूशन किधर की ओर है, मूल बिंदु की ओर है। तो अगर हम लोग देखेंगे तो देखिए दोनों रैखिक असमिका का हल, इस रैखिक असमिका का हल जो होगा मूल बिंदु की ओर होगा, मूल बिंदु माने ये है तो इसकी ओर हल होगा, इसका जो हल होगा ये भी इसकी ओर होगा, ठीक है। तो ये कौन सी चतुर्थांश में है, तो इसमें देखिए ये तो पहला भी आ गया है ना, पहला आ गया, पहला, दूसरा, ठीक है, तीसरा, ये चारों चतुर्थांश इन्वॉल्व है। तो कहने का मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि ये चारों चतुर्थांश में आएँगे, लेकिन ध्यान दीजिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा मिस्टेक है क्योंकि बाउंडेड बोला है और बाउंडेड नहीं है ये, ठीक है। बाउंडेड कहाँ है, ये तो खुला आ गया है ना, ये अनबाउंडेड है, अनबाउंडेड है, तो कहने का मतलब ये बाउंडेड नहीं होगा, परिबद्ध नहीं बोल सकते, इसमें बाउंडेड रीजन बोला है ना, है ना, असमिका का बाउंडेड रीजन बोला है, तो बाउंडेड रीजन में और केवल दो असमिका दिया है, तो कुछ ये गलत बोल सकते हैं इसमें, या फिर हम लोग ये बोल सकते हैं कि ऑप्शन डी हमारा क्या होगा, सही होगा, चारों होगा लेकिन बाउंडेड नहीं होगा, वो अनबाउंडेड, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 78 नंबर क्वेश्चन। 78 नंबर क्वेश्चन क्या है, फेवरेबल के अक्षरों को व्यवस्थित किया जाए तो दो ए एक साथ ना होने की प्रायिकता ज्ञात करना है। फेवरेबल को इस तरह से व्यवस्थित करना है कि दो ए एक साथ ना हो, उसकी प्रायिकता ज्ञात करना है। तो सबसे पहले तो हम लोग सबको कितने प्रकार से लिख सकते हैं, तो इसमें से देख लीजिए कितने नंबर, कितने अक्षर हैं, one two three four five six seven eight nine ten, ठीक है। तो सबको कितने प्रकार से लिख सकते हैं, फैक्टोरियल टेन, इसमें से कोई डबल है क्या, बिल्कुल, इसमें से देख लीजिए ए डबल है, ए क्या है डबल, और कोई नहीं है, तो बाई टू ये एन एस का वैल्यू हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ गया, हल कर लीजिए, तो ये हो जाएगा फैक्टोरियल टेन, रहन दीजिए, फैक्टोरियल टेन बाई फैक्टोरियल क्या आ गया, टू आ गया, ठीक है। अब फैक्टोरियल टेन बाई फैक्टोरियल क्या आ गया, टू आ गया। इसके बाद हम लोग देख लेते हैं ए को एक साथ लिखा जाए, तो अगर हम लोग दोनों ए को एक साथ लिखते हैं तो दोनों ए को एक कर दीजिए, बाकी को लिखिए F V O U R B L E, ठीक है। तो इसको अगर हम लोग गिनेंगे तो कितना प्रकार से गिन सकते हैं, देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, तो इसको हम लोग कितने प्रकार से लिख सकते हैं, फैक्टोरियल नाइन। तो प्रायिकता क्या हो जाएगा, factorial nine by factorial ten by factorial क्या हो जाएगा टू। तो सॉल्व कर लीजिए, ये फैक्टोरियल नाइन फैक्टोरियल टू ऊपर चला जाएगा, फैक्टोरियल टेन नीचे आ जाएगा, इसमें से बाहर निकाल लीजिए तो टू इंटू वन और इसमें से टेन बाहर निकाल लीजिए, नाइन होगा, कट गया, ये टेन, तो टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, तो ये हो गया वन बाई फाइव। एक साथ होने की प्रायिकता, तो एक साथ ना रखने की प्रायिकता हमको निकालना है ना, तो एक साथ ना रखने की प्रायिकता क्या हो जाएगा, तो एक साथ ना रखने की प्रायिकता एक में घटा दीजिए, तो यहाँ पर हो जाएगा चार बटा पांच। चार बटा पांच हमारा ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, रैखिक प्रोग्रामन दिया है, ठीक है, रैखिक प्रोग्रामन समस्या दिया है, इसमें से ये तीन प्रतिबंध दिया है, इसमें से जेड का इष्टतम मान क्या होगा, ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ जेड, और इसमें से उचित माने मैक्स जेड दिया है, ठीक है, तो इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसको हम लोग जमा लेते हैं, देख लीजिए यहाँ पर x1, x2 और 5 है, तो x1 by five plus x2 by five equal to five by five लिख सकते हैं। कुल मिला ऐसे किया मैं, x1 plus x2 equal to five है, फाइव से डिवाइड कर दीजिए तो इस तरह से हो जाएगा। तो यहाँ पर x1 by five x2 by five equal to one आ गया। उसी प्रकार से सेकंड को भी कर लीजिए, सेकंड को भी कर लीजिए, इस तरह से बना लेते हैं, सेकंड को भी करेंगे तो ये हो जाएगा x1 by कितना हो जाएगा फोर और x2 by कितना हो जाएगा सिक्स इक्वल टू वन हो जाएगा। और थर्ड बस दो ही दिया है, ठीक है, इसको हम लोग ग्राफ में खींच लेते हैं। और x1 और x2 जो है वो ग्रेटर देन इक्वल देन क्या दिया है, जीरो दिया है, ठीक है। तो इसको अगर हम लोग ग्राफ में दर्शाएं तो यहाँ पर देखिए, ये इसको मैं x1 मान लेता हूं और yx को x2 मान लेता हूं, और ग्रेटर देन जीरो दिया है, इसका मतलब क्या होता है, जब भी दोनों का मान ग्रेटर देन जीरो है तो उस कंडीशन में आपका ये पॉजिटिव ही हल होता है। यहाँ से ये मूल बिंदु है तो यहाँ से यहाँ तक का ऊपर वाला हल होगा, ग्रेटर देन है तो, और यहाँ से यहाँ तक का इधर वाला हल होगा, और बाकी हल नहीं होंगे। तो बाकी दोनों को हल कर लेते हैं, इन दोनों को रख लेते हैं, तो एक में पांच पांच है और एक में चार छह है, तो इसमें से देख लेते हैं। अगर मैं इसको ग्राफ खींच दूं इस तरह से एक आएगा, एक क्या है पांच पांच चार छह कर लेते हैं, ठीक है, आ, इसको पांच ले लेता हूं, इसको पांच ले लेता हूं, ठीक है, और एक कितना दिया है चार और छह है, एक्स में चार है और वाई में कितना है छह है। तो अगर हम लोग इसका ग्राफ खींचेंगे तो ये इस तरह से ऊपर जाएगा, है ना, इसमें छह आया और ये कितना आ गया चार आ गया, ठीक है। ये इंटरसेक्शन पॉइंट निकाल लीजिए। तो ये इंटरसेक्शन पॉइंट कैसे निकालेंगे, इन दोनों को सॉल्व करेंगे। तो अगर हम लोग इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करें, ठीक है, ये दोनों समीकरण को अगर हम लोग सॉल्व कर देंगे तो ये दोनों मान आ जाएंगे, ठीक है। तो इसको अगर हम लोग हल करेंगे तो कितना आएगा, तो यहाँ पर अगर तुम आप लोग हल कर लीजिएगा दो और तीन आएगा, देख लीजिए इसका मान दो और तीन लेंगे तो पांच होगा, इसमें भी दो और तीन मान रखेंगे तो आ जाएगा, तो दो और तीन इसका मान सही होगा। तो यहाँ पर हम लोग दो और क्या लिख सकते हैं तीन, ठीक है। इसमें भी आप सब में जीरो जीरो रख के देख लीजिए, जीरो जीरो रखिए और देखिए जीरो जीरो अगर इसमें रखते हैं तो ये ट्रू हो रहा है क्या, तो ये भी ट्रू हो रहा है। इसमें जीरो जीरो रखिए, ये भी ट्रू हो रहा है, ठीक है। तो कहने का मतलब इन दोनों का जो सॉल्यूशन होगा वो किस साइड होगा, मूल बिंदु की ओर होगा। तो ये जो सॉल्यूशन, ये वाला जो सॉल्यूशन वाला पार्ट्स होगा वो आपका इधर आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से इधर का सॉल्यूशन ये वाला भाग हो जाएगा। तो इसमें से अगर हम लोग बाउंडेड एरिया देखेंगे तो बाउंडेड एरिया क्या हो जाएगा, ये आपका ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट और ये वाला एरिया आ जाएगा। तो इसमें हम लोग लिख लेते हैं कौन कौन से पॉइंट आएँगे, एक मिनट ना, ठीक है। तो इसमें से हम लोगों का कौन कौन पॉइंट आएगा, एक तो जीरो जीरो आएगा, जीरो फोर होगा, ठीक है, टू थ्री होगा और फाइव जीरो होगा, ठीक है, फाइव जीरो हो जाएगा। अब इसमें से देख लेते हैं, जेड निकाल लेते हैं, जेड मैक्स निकालना है। तो जेड का वैल्यू कितना दिया है, इसमें से जेड का वैल्यू देख लीजिए, दिया है six x one plus five x two. तो यहाँ पर दिया है six x one plus five x two, ठीक है। अब इसमें से एक बार रख लेते हैं, जीरो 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 रखेंगे तो जीरो आएगा। जेड एक बार रखते हैं, जीरो फोर रख लेते हैं तो यहाँ पर जीरो और ये आ जाएगा ट्वेंटी, मतलब ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। और जेड रखेंगे, ये वाला गलत, हाँ जीरो फोर, ये गलत लिखा हो जी, ये फोर जीरो होगा ना, एक मिनट, दो को मैं गलत लिखा हूं, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर जो होगा वो मान आएगा आपका फाइव, ये फोर था ना तो फोर जीरो होगा और ये वाला जीरो फाइव होगा, वाई एक्सिस है ना तो जीरो फाइव, ये फोर जीरो है, सॉरी ये गलत लिखा था, ये आपका फोर जीरो होगा, ठीक है। तो फोर जीरो होगा तो हम लोग यहाँ पर रख लेते हैं, फोर जीरो रखेंगे, एक मिनट, ठीक है, फोर जीरो रखेंगे तो क्या हो जाएगा, ये छह चौक चौबीस हो जाएगा और ये जीरो, मतलब ये कितना आ गया, चौबीस आ गया, ठीक है। और एक जीरो फाइव होगा तो जीरो फाइव रखेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। उसी प्रकार से टू और थ्री रख लेते हैं, तो टू और थ्री रखेंगे तो टू और थ्री रखेंगे तो ये हो गया बारह और ये हो गया पंद्रह, तो ये कितना हो गया सत्ताईस। तो सत्ताईस जो होगा आपका कौन वैल्यू है, मैक्स वैल्यू है, तो इसका मैक्सिमम वैल्यू कौन होगा, ट्वेंटी सेवन मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन क्या दिया है, एक थैला है जिसमें चार सिक्के हैं, एक सिक्के के दोनों ओर शीर्ष है, यादृच्छिक रूप से एक सिक्का चुना जाता है और पांच बार उछाला जाता है तथा परिणाम हमेशा शीर्ष आता है। उस सिक्के के दोनों ओर शीर्ष वाला सिक्का होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। मतलब ये जो है ये आपका बेस थ्योरम है, है ना, बायस थ्योरम जो दिया है प्रायिकता में वो उसका एक क्वेश्चन है। इसमें क्या बोला है, देखिए ये एक थैला है और इसमें से चार सिक्का है, ठीक है, और इसमें से चार सिक्का में से जो पहला, दूसरा, तीसरा सिक्का जो है उसमें हेड और टेल है, लेकिन जो चौथा सिक्का है उसके दोनों साइड हेड है। ठीक है, अब इसमें से एक सिक्के को चुना जाता है और पाँच बार उछाला जाता है, तो उसके शीर्ष होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, है ना। उस सिक्के के शीर्ष उस समय प्रायिकता ज्ञात करना है जबकि वो दोनों वाला क्या हो, शीर्ष वाला सिक्का हो, मतलब यही सिक्का हो, उसकी प्रायिकता निकालना है। तो देखिए अगर हम लोग पहला सिक्का को चुनाव करें तो पहला सिक्का का चुनाव करने की प्रायिकता कितनी होगी, एक बटा चार, और उसमें से शीर्ष आने की प्रायिकता क्या हो गई, तो एक बटा दो का पावर कितना हो जाएगा, फाइव, क्योंकि पाँच बार उछाला जाता है ना। ठीक है, उसी प्रकार से दूसरा सिक्का को उछालेंगे तो मान लो दूसरा को उछालेंगे तो एक बटा चार, दूसरा का चुनाव करने की प्रायिकता, चारों में से दूसरा का चुनाव कर रहे हो तो उसकी प्रायिकता क्या हो जाएगी, एक बटा चार, और उसको उछालते हो तो शीर्ष आने की प्रायिकता एक बटा दो का पावर पाँच हो जाएगा, क्योंकि हेड और टेल है ना, तो शीर्ष तो एक, एक बटा दो हो जाए, मतलब शीर्ष आने की प्रायिकता एक बटा दो होगी। उसी प्रकार से तीसरा के लिए क्या हो जाएगा, एक बटा चार और एक बटा दो का पावर कितना हो जाएगा, पाँच। उसी प्रकार से अगर चौथा सिक्का का चुनाव करते हैं तो उसका चुनाव करने की तरीका एक बटा चार और शीर्ष आने की प्रायिकता एक। एक, एक क्यों होगा, क्योंकि देखिए इसके दोनों ओर हेड है, मतलब शीर्ष तो आना ही है, शीर्ष तो आना ही है ना, तो इस कारण से ये एक हो जाएगा। अब हमको ये करना है कि पाँच बार उछाला जाता है तो उस बात की प्रायिकता ज्ञात करना है कि वो, वो सिक्का को उछाला जा रहा है जिसके दोनों ओर शीर्ष है, मतलब ये वाला सिक्का होना चाहिए, उसकी प्रायिकता निकालना है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, बेस थ्योरम क्या कहता है, इस ये प्रायिकता चाहिए तो ये वाला पार्ट क्या होना चाहिए, ऊपर में लिखना है और बाकी नीचे में क्या करना है, सबको जोड़ देना है। एक बटा चार गुणित एक बटा दो का घात पांच धन एक बटा चार गुणित एक बटा दो का घात पांच धन एक बटा चार गुणित एक बटा दो का घात पांच, पांच है ना ये, है ना, धन एक बटा चार गुणित एक का घात कितना, पांच। देख लीजिए सब में एक बटा चार कॉमन लेकर के काट सकते हैं, तो एक बटा चार तो कट गया, तो ऊपर में क्या आया, एक का घात पांच, और नीचे में जो आया उसको सॉल्व कर लेते हैं। ऊपर में आया एक, नीचे में आ गया एक बटा बत्तीस, एक बटा बत्तीस, एक बटा बत्तीस और ये एक आ गया। ठीक है, इसका एलसीएम लेंगे तो बत्तीस आ जाएगा, ये हो गया वन और ये हो जाएगा three plus thirty two by thirty two. तो सॉल्व करेंगे तो थर्टी टू ऊपर आ गया और थर्टी फाइव क्या आ गया नीचे, तो thirty two by thirty five इसका क्या होगा, सही आंसर होगा, मतलब सी ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा। ठीक है, मतलब ये जो क्वेश्चन था वो बायस थ्योरम का था, अच्छे से समझिएगा। इसमें बोला है कि एक थैले में चार सिक्का है और इसमें से तीन सिक्का ऐसा है कि जिसके, जिसके दोनों शीर्ष हेड और टेल है, ठीक है, हेड और टेल है, लेकिन एक चौथा जो सिक्का है, एक सिक्का ऐसा है जिसके दोनों ओर है।
है ना, जिसके दोनों ओर क्या है, हेड है। अब पाँच बार उछाला जाता है तथा परिणाम हमेशा शीर्ष आता है, तो उस सिक्के के दोनों ओर शीर्ष वाला सिक्का होने की प्रायिकता निकालना है। मतलब जब जो आप उछाले हो वो चौथा वाला सिक्का हो है, इसकी प्रायिकता आपको निकालना था। तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो होगा, बाकी जो क्वेश्चन है वो नेक्स्ट वीडियो में आएगा। तो आज के लिए धन्यवाद।